हम लोग ये जानते हैं कि Ayodhya वाला जो सिविल लॉसूट था उस पर फाइनली सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया 2019 में। उसमें जब हमने डिटेल्ड वर्डिक्ट पढ़ा तो आपने जो साखी दी थी, जो गवाही दी थी, जो आपकी रिपोर्ट के निष्कर्ष थे, उसको भी बाकायदा कोट किया गया। मैं चाहता हूं कि आप हमें बताएं कि उस खुदाई में क्या निकला, वो किस युग के, किस समय के, अगर हम डिज़ाइन के हिसाब से देखें थे, और क्या और भी खुदाई की आवश्यकता है इन सारी प्राचीन जगहों की, क्योंकि इसको लेके बहुत सारे देश में अलग-अलग हिस्सों में चलते हैं।
सही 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 सही,
और मेरा व्यक्तिगत रूप से ये मानना है कि हिंदुस्तान को अपने इतिहास को लेकर और भी जागरूक होने की ज़रूरत है। हम देखते हैं इसी Delhi में सल्तनत काल के बहुत सारे स्ट्रक्चर हैं जहाँ पर जानवर बंधे हुए हैं, कोई केयर नहीं है।
बहुत बिल्कुल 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 बिल्कुल,
इस देश में आ, कनिष्क से लेकर उनके बाद तक के कितने ही ऐसे भूखंड हैं, इमारतें हैं, मूर्तियां हैं जिनके बारे में कोई पुरसा हाल नहीं, जिनकी कोई जानकारी नहीं।
यस यस यस।
इसलिए मैं चाह रहा था कि थोड़ा आप विस्तार से बताएं वहाँ क्या निकला और ओवरऑल देश में भी है क्या इसको लेकर।
अच्छा, वहाँ पहले जने मैं वो मसला ले लेता हूँ।
जी।
सेवेंटी सेवन, सिक्स सेवेंटी सेवन में जब एक्सकेवेशन के लिए गया तो एक्सकेवेशन करने के पहले हम लोग एक्सप्लोरेशन कर लेते हैं, आसपास का एरिया बाहर से जाके देखेंगे और फिर ये कोशिश करेंगे कि जो ना इसके नीचे कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता है। उस ज़माने में ये टेक्नोलॉजी इतना डेवलप नहीं हुआ था।
हम्म।
ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सिस्टम आजकल जीपीआर सिस्टम है, लेकिन उस ज़माने में नहीं था।
हम्म।
तो हम लोग जो ना देख लेते हैं कि और जो ना पढ़ के जाते हैं एंड then कॉरिलेट करने के लिए कोशिश करते थे। तो उसी हिसाब से हम लोग भी मंद-, मस्जिद के अंदर चले गया। तो मस्जिद ताले से बंद था, एक पुलिस वाला था, इतना बड़ा कोई इश्यू नहीं था सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सेवन में। तो हमने उनसे कहा कि भाई हम लोग जो ना कोई कंट्रोवर्सी के लोग नहीं है, ये शोध करने विद्यार्थी लोग हैं। तो उन्होंने कहा आप अंदर चले जाइए। तो अंदर जब जाके देखा तो ये मस्जिद है, उस मस्जिद का जो पिलर्स जितने भी है वो सब जो ना मंदिर का पिलर्स थे। तो आपका सवाल होगा कि ये आप कैसे करेंगे कि ये मंदिर का पिलर है, ये मस्जिद का पिलर है। Precisely we are being trained for that. हम लोगों को अगर दिखा दिया कोई भी चीज़ तो हम जो है ना without any kind of scientific testing के बगैर भी हम लोग ये बता पाएंगे ये बारहवीं शताब्दी का है या ये पंद्रहवीं शताब्दी का है, ये अकबर के ज़माने का है या जहांगीर के ज़माने का या शाहजहां के ज़माने का।
निर्माण की शैली, उस पर क्या डिज़ाइन है और कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है,
शैली, हाँ बिल्कुल, डिज़ाइन इस्तेमाल किया है इन सब चीज़ों से। तो उसको हम लोग कहते हैं स्टाइलिस्टिक डेटिंग कहते हैं, Stylistic dating, stylistic dating.
stylistic dating. जी,
तो जब अंदर जाके देखा तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ सेंचुरी का जो मंदिर का जो पिलर्स थे उसी को मस्जिद में रीयूज़ किया था, कॉलम की तरफ जो ना ट्वेल्व पिलर्स थे।
कॉलम की तरह इस्तेमाल किया।
कोई शक है तो कुतुब मीनार आपके बहुत करीब में है।
हम्म।
कुतुब मीनार के पास जो है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद है।
जी, कुतुब मीनार के परिसर में उसी में।
मैं कल भी गया था, हाँ हाँ ये मैं कल भी गया था वहाँ।
अच्छा, क्या है वहाँ पे, उसको लेकर भी सर बड़ी बहस चल रही है आजकल।
हाँ, तो नहीं कुछ नहीं, एक तो there are two things, one is Quwwatul Islam Masjid, the second one is Quwwat Qutub Minar. ये दोनों अलग अलग चीज़ है।
हाँ।
तो वहाँ पर भी यही इसी तरीके से काम किया है कि कई जो ना मंदिर तोड़ा गया, ट्वेंटी सेवन temples जो ना दे वर कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड।
हम्म। ये गुलाम वंश के शासकों के द्वारा?
ये गुलाम गुलाम वंश के। And there is an inscription also, in Arabic inscription भी है वही मस्जिद में है।
जी। क्या लिखा है उस पे सर?
उसमें ये twenty seven temples have been destroyed for constructing this masjid, मस्जिद को बनाने के लिए
इस मस्जिद को बनाने के लिए 27 मंदिर और उसी सामग्री का भी इस्तेमाल किया गया।
उसी सामग्री का जो कि there are so many this one idol जो ब्रोकन आइडल्स है, that is even now it has been reused.
हम्म।
उसमें गणेश जी का भी है, उसमें शिव जी का भी है, विष्णु का भी है, सारी लोग चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म।
तो हिस्ट्री में एक चीज़ हम लोगों को समझना चाहिए, कुछ गलतियाँ हो चुकी है, मुसलमानों को इस गलती को एडमिट करना चाहिए।
हम्म।
हाँ, गलतियाँ हो चुकी है, but the present day Muslims are not responsible for that.
हम्म।
लेकिन मैं प्रेजेंट डे मुस्लिम को तब रिस्पॉन्सिबल कहूँगा कि जब उन्होंने उसको जस्टिफाई करने के लिए कोशिश करते हैं।
हम्म।
उनके जस्टिफिकेशन दो तरीके से हो जाते हैं। एक जस्टिफिकेशन ये है कि ये सारे लोग हिंदू थे, वो सब मुसलमान हो गया, तो उन लोगों ने अपना ही मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाया। This is one argument.
Okay.
और कम्युनिस्ट हिस्टोरियन इरफान हबीब जैसे लोग जो ना वो एक दूसरे आर्ग्यूमेंट कहते हैं। उनका कहना ये है कि ये जो ना यह पूरा जितने भी जो ना गोल्ड सिल्वर वो सब जो ना ये मंदिर के नीचे थे, मंदिर में थे, तो इसलिए जो ना मंदिर को टारगेट बना दिया गया।
मंदिरों पर इसलिए हमला किया गया क्योंकि वहां पे संपत्ति और खजाना था।
हमला किया है कि वो संपत्ति का बिल्कुल ख़जाना था।
ये इरफान हबीब का आर्ग्यूमेंट है।
या ये इरफान हबीब जैसे कम्युनिस्ट हिस्टोरियंस के उनको एक इकोनॉमिक इंटरप्रिटेशन रहता है।
हम्म।
ठीक है, अगर आपको मंदिर को सिर्फ मंदिर का जो ना ख़जाना ही चाहिए तो ठीक है, वो ख़जाना निकालिए, ये मूर्तियों को क्यों तोड़ा है?
हम्म।
तो ये मुसलमान नहीं, मेरा यह है कि आई मीन देयर प्राइम मुसलमान जो ना, जो सेमिटिक रिलीजन है एंड हिंदू रिलीजन, इन दोनों में बहुत फ़र्क है।
आपका क्या मानना है?
हिंदू रिलीजन में आप जो ना शिव को मानिए, विष्णु को मानिए, कोई फ़र्क नहीं है। आप उसको न मानिए,
नास्तिक होकर भी आप हिंदू हो सकते हैं।
नास्तिक हो गए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म।
It's a very liberal religion.
हम्म।
और जो सेमिटिक रिलीजन है, सेमिटिक रिलीजन का मेरा मतलब ये है कि जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, मैं सिर्फ इस्लामिक को नहीं कहूँ, ये सब जो ना बहुत ही सख्त रिलीजन है, बहुत ही only we are right and all others are wrong, only we will go to Jannat and all others will go to Jahannam.
हम्म।
और not only that, and it is my responsibility to propagate the religion and also to convert others into Islam और क्रिश्चियनिटी और जुडाइज्म।
अच्छा। हम्म।
तो वहाँ बेसिक फ़र्क हो जाते हैं। सो जब भी वो अटैक करते हैं तो उनका बेसिक नीयत जो ना ये हमेशा ये रहते हैं, ये भूत जितने भी है इनको ख़त्म कर दो, और इस्लाम को फैलाओ, यही है। तो देख उनका प्राइम मोटो वही रहते हैं।
ये उन शासकों का,
इकोनॉमिक ऑफ कोर्स वो तो एक सेकेंडरी इम्पोर्टेंस है उसका। वो जो हम लोगों ने देखा जहाँ Delhi में जब दंगा हुआ था तब भी लोगों ने बहुत सारे टीवी निकाल के ले गए थे यहाँ से। तो लेकिन जो ना ओरिजिनल जो पर्पस था वो कुछ और था। तो ये सब हर जगह पे होते रहते हैं। तो मुसलमानों को ये they should admit the fact. अच्छा, मैंने कहा एक इंस्क्रिप्शन है वहाँ जो इतना मंदिर को तोड़ के मंदिर बनाया है।
वो कुतुबुल मस्जिद में, हाँ,
यस, ताजुल मासिर करके किताब है जो हसन निज़ामी ने उस ज़माने में लिखा, उस किताब ग्यारहवीं बारहवीं उस किताब में भी ये कहा है।
ग्यारहवीं बारहवीं सदी में, हम्म,
तो इसी तरीके से इंडियन हिस्ट्री में बहुत गलतियाँ मुसलमानों की तरफ से हुआ है एंड शासकों की तरह नहीं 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 या या मुस्लिम रूलर्स, बिल्कुल मुस्लिम रूलर्स या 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 मुस्लिम रूलर्स की तरफ से हुआ है।
शासकों की तरफ से, नॉट मुसलमानों की तरफ से। शासक जिनका धर्म मुस्लिम था, वो उसमें तुर्क भी थे और भी सब थे, अफगान भी थे। हाँ,
And it was not because they were Muslims, क्योंकि वो सिर्फ ये जो ना एक अफ़गान लोग थे मोस्टली। अफ़गानिस्तान का हालत आज भी आप जानते हैं। तो कुछ अफ़गान लोग आए,
इन्वेडर्स थे, आक्रमणकारी थे जो अपनी सत्ता स्थापित करना चाहते थे।
उन्होंने ये साबित इस्लाम की जो ना उनको ये दिखाना था कि जो ना हमने सब कुछ जीत चुके हैं, उसी के लिए उन लोगों ने ये किया है। लेकिन इसको मुसलमानों को जस्टिफाई नहीं करना चाहिए इन सारी चीज़ों को, क्योंकि इस्लाम में ये भी मना है, क्योंकि किसी और का जो ना बुत को या किसी और का जो ना this one I mean divinity को गाली देना भी इस्लाम में हराम है।
हम्म, किसी दूसरे धर्म को गाली देना।
एक इस्लाम में एक कुरान शरीफ में एक आयत है, वला तसुब्बुल्लदीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी और को अगर पूजा करते हैं उसको आप गाली दे नहीं सकते। इस्लाम का जो बिल्कुल नियम है ये।
हम्म,
उसी तरीके से even for this one, for even for I mean inviting people to Islam also there are certain rules and regulations. ये सब चीज़ें इस्लाम एक्सेप्ट नहीं करते हैं, बट कुछ लोगों ने किया है।
कि जितना बोले वो, मैं तो देखता हूँ जैसे पाकिस्तान अपनी मिसाइलें बनाता है और उसका नाम रखता है गजनी, तो किसी पाकिस्तान के ही कई एकेडमिशियंस ने कहा कि अरे गधों, गजनी ने जिस इलाके पर हमला किया और जिन लोगों को लूटा वो पाकिस्तान के इलाके थे, तो वो तुम्हारा हीरो कैसे हो सकता है?
हम्म, गजनी पाकिस्तान के पाकिस्तान के लिए तो सही सही सही।